हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे रहें। नमस्कार दोस्तों, vijay dhamakaAyurveda के चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं धातु रोग, चिपचिपा पानी, nightfall, शीघ्र पतन की समस्या, मर्दाना ताकत में कमी और लिकोरिया की जैसी समस्या, सफ़ेद पानी आना। इस बीमारी में बहुत ही अच्छा काम करता है नुस्खा। यह ठंडी तासीर की दवा होती है और कब्जियत में राहत देता है और पेट को सही रखता है और धातु रोग में बहुत ही बेहतरीन काम करता है नुस्खा। बहुत ही बेहतरीन नुस्खा काम करता है। इसके फ़ायदे बहुत काफ़ी हैं और इसके बारे में मैं आप लोग को सिर्फ धातु रोग और लिकोरिया के बारे में बता रहा हूँ। और ये बहुत सारी बीमारियों में इसका प्रयोग किया जाता है जो बहुत बेहतरीन रिस्पांस मिलता है और इसका रिस्पांस बहुत तेज़ी से मिलता है। दोस्तों मैं बता दूं, आप लोग को मैं बता दूं कि यह है अर्जुन का छाल है, आप लोग देख सकते हैं इसी तरह से रहता है, आप परिचय कर सकते हैं वीडियो में अच्छी तरह से। ये अर्जुन का छाल है, ये बहुत सारी बीमारियों में इस्तेमाल किया जाता है। यह आपको जड़ी बूटी के दुकान पे मिल जाएगा और किसी भी मेडिकल स्टोर पे इसका टेबलेट बनाया जाता है जो वो आपको प्राप्त हो जाएगा। हर जगहों पे आप लोग को ये प्राप्त हो जाएगा और इसके पेड़ भी बहुत बड़े-बड़े रहते हैं, वहाँ से भी आप लोग निकाल सकते हैं उसके छाल को। दोस्तों मैं बता दूं आप लोग को, यदि आप लोग इस नुस्खे का सेवन करना चाहते हैं तो आप लोग अगर अर्जुन का पेड़ मिल जाता है, वहाँ से जाकर आप लोग निकाल के लाते हैं तो आपको छाल मिल जाएगा जो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों मैं बता दूं, जो जड़ होता है, जड़ के नीचे एक हाथ यदि आप लोग नीचे मिट्टी निकालते हैं और उसके नीचे का छिलका निकालते हैं तो बहुत ही कारगर रहता है और बहुत ही तेज़ी से रिस्पांस दिखाता है। यदि आप लोग इस तरह से निकाल के ला के इसका पाउडर बना के इस्तेमाल करते हैं तो, तो धातु रोग और लिकोरिया की समस्या और शीघ्र पतन की समस्या, ये सारी बीमारी जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों मैं बता दूं, यदि आप लोग बहुत सारा दवा खा के परेशान हो गए हैं, आप लोग की समस्या नहीं सही होती है, तो उम्मीद करते हैं अगर इस नुस्खे का आप लोग इस्तेमाल करेंगे तो आप लोग को ज़रूर लाभ मिलेगा और जल्दी से जल्दी आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। और दोस्तों बहुत ही कारगर यह औषधियाँ हैं, बहुत ही बेहतरीन काम करती है। दोस्तों इसका पाउडर बना के पाँच ग्राम सुबह खाली पेट लें और शाम को खाना खाने से एक घंटा पहले पाँच ग्राम लें और इसी तरह से सेवन करें, आप लोग की समस्या ठीक हो जाएगी। यदि आप लोग इस नुस्खे का सेवन कर रहे हैं तो गर्म प्रकार वाली चीज़ें ना खाएं, सादा खाना खाएं, जो आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों मैं बता दूं, यदि आप लोग धातु रोग, शीघ्र पतन और nightfall की समस्या से यदि आप लोग छुटकारा पाना चाहते हैं तो दोस्तों ब्रह्मचारी का पालन करना अनिवार्य है। यदि आप दुनिया की कोई भी दवा खाते हैं, अगर ब्रह्मचारी का पालन नहीं करते हैं तो फिर आपको कोई नहीं सही कर पाएगा। आप लाख प्रयास कर लीजिए लेकिन आप लोग की समस्या नहीं ठीक हो पाएगी, क्योंकि दोस्तों ब्रह्मचारी का पालन करके अपने इस स्पर्म को रोकना रहता है, क्योंकि इस स्पर्म जब आपके शरीर में रुकता है तभी आपके शरीर में जान आता है और हर चीज़ों में परिवर्तन होता है और सारी समस्या दूर हो जाता है। तो दोस्तों यदि आप लोग इस नुस्खे का सेवन कर रहे हैं तो आप लोग ब्रह्मचर्य का पालन करें, जो आपको रिजल्ट देखने को बहुत ही जल्द मिल जाएगा और समस्या कुछ ही दिन में जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों यदि आप लोग ब्रह्मचारी का पालन नहीं करते हैं तो यह नुस्खा आप लोग को नहीं काम करेगा। यदि आप लोग ब्रह्मचारी का पालन करके इस नुस्खे का सेवन करते हैं तो सौ नहीं एक सौ दस परसेंट गारंटी है दोस्तों, यह नुस्खा बहुत ही बेहतरीन काम करता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की दी हुई जानकारी आप लोग को ज़रूर पसंद आई होगी। यदि पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी जानकारियाँ ऐसी अपलोड होगी आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना था और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।